गुड मॉर्निंग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ेंगे प्रजाति। प्रजाति किसे कहते हैं तथा प्रजाति के निर्धारक के कौन कौन से आधार हैं, उन सभी आधारों पर भी डिस्कस करेंगे, यानी किस आधार पर हम एक प्रजाति को दूसरी प्रजाति से अलग रख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रजाति पहले तो हम कहते किसे हैं। तो सबसे पहले प्रजाति और जनजाति में थोड़ा सा फर्क हमें पता होना चाहिए। यानी अगर मानव साहित्य यानी एंथ्रोपोलॉजी है, उसके अंतर्गत प्रजाति शब्द का हमने काफ़ी ज़्यादा दुरुपयोग किया। आज भी हम कहें तो अगर हम भील के बारे में कहेंगे तो भील को हम एक प्रजाति के संदर्भ में देखते हैं, लेकिन एक्चुअली में भील जो है वो एक प्रजाति नहीं है। तो अर्थ काफ़ी भ्रामक है। तो भ्रामक होने के कारण कई बार राजनीतिज्ञ हो या कोई स्वार्थी लोग हैं, उन्होंने अलग अलग प्रकार के इस शब्द का प्रयोग किया। और नस्लवादी जो टिप्पणियां होती है, कहा जाता है ना कि नस्लवाद जो चलता है, तो नस्लवादी जो टिप्पणियां हैं वो इसी आधार पर होती है, चाहे हिटलर हो चाहे नाजीवाद के द्वारा उसने अपनी जो प्रजाति श्रेष्ठता को आधार बनाकर अत्याचार किए। जापानियों ने भी इस प्रकार से इस शब्द का अलग प्रयोग किया। काले और गोरे की जो संस्कृति है उसको भी इस प्रकार से फैलाने में सबसे ज़्यादा योगदान इसी प्रकार से दिया। इसी प्रकार से अफ्रीका के अंतर्गत महात्मा गांधी को प्रथम श्रेणी के डब्बे से बाहर ढकेल देना और इसी प्रजाति श्रेष्ठता का एक उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है। तो सबसे पहले अगर बात करें कि मानव, अब मानव ने पशु का जो जीवन है उसको छोड़कर एक बुद्धिशाली मानव के रूप में काम करना जो शुरू किया वो लगभग आज से पच्चीस हजार वर्ष पूरे पहले किया, जिसे हम मेधावी मानव या होमोसेपियंस कहते हैं। जैसे जैसे विकास होता गया, मानव जो मेधावी था वो सोच सकता समझ सकता था, वो कई समूहों में विभाजित हो गए और उस प्रकार से जो प्रत्येक जो समूह था वो अलग अलग एक प्रकार से प्रजाति समझा जाने लगा। तो इस प्रकार से जो प्रजाति शब्द है उसकी एक कठिन परिभाषा है और इसी परिभाषा को हम समझते हुए आगे चलते हैं कि किस प्रकार से इस परिभाषा का सदुपयोग या दुरुपयोग किया गया। बढ़ते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रजाति, तो प्रजाति शब्द जिसे रेस कहा जाता है, रेस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग की बात करें तो एक विद्वान है फॉक्स, उन्होंने 1570 में अपनी पुस्तक बुक ऑफ मार्टयर्स में इस शब्द का प्रमुख प्रयोग आ, सबसे पहले प्रयोग किया। इसके बाद इस शब्द का जो प्रयोग है वह इटालियन वर्ड है रज्जा, उससे भी माना जाता है और उसका अर्थ होता है कि परिवार, वंशानुक्रम या जो नस्ल जो होती है उसे हम रज्जा या रेस कहते हैं। तो रज्जा या जो फॉक्स की जो पुस्तक है जिसमें रेस शब्द का प्रयोग किया उसी से इसका ओरिजिन माना जाता है। यानी हम अगर बात करें कि रेस क्या है या प्रजाति क्या है, तो एक ही रक्त के पूर्वजों के जो वंशज हुए उनको हम रेस कह सकते हैं। इसके बाद हम बढ़ते हैं इसकी कुछ परिभाषाओं को डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले परिभाषा है the term race usually connotes a group of people who have certain well marked characteristics in common, यानी कुछ ऐसी विशेषता है, जैसे कि आपने ये परिभाषा दी हेडन। हेडन कहते हैं कि प्रजाति शब्द का शब्द जो है एक वर्ग को प्रदर्शित करता है, एक वर्ग को प्रदर्शित करता है, cannot a group of pupils जिसकी सामान्य विशेषताएं आपस में समरूपता प्रदर्शित करती है। यानी एक ऐसा ग्रुप है जिसके अंतर्गत हम एक जैसी विशेषताओं को देखेंगे। जैसे कि अगर हम कहेंगे कि निग्रो, तो निग्रो जितने भी होंगे तो हम कहेंगे कि उसके जबड़े बाहर निकले हुए हैं, बाल काले रंग, त्वचा का रंग काला है, बाल उसके घुंघराले हैं। तो एक सामान्य विशेषता आप विश्व के किसी भी कोने में जाओगे तो आप इसको इसी प्रकार की विशेषताएं आपको देखने को मिलेगी। इसी प्रकार से दूसरी जो परिभाषा है, हेडन की पहली परिभाषा कंप्लीट होती है, उसके बाद दूसरी जो परिभाषा है वो ग्रिफिथ टेलर की। ग्रिफिथ टेलर कहते हैं कि जो race denote breed not culture, यानी प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, संस्कृति को नहीं। या फिर हम इसको कह सकते हैं कि प्रजाति जो है वह नस्ल का द्योतक है, संस्कृति का नहीं। यानी टेलर कहता है कि प्रजाति को समान भाषा या समान धर्म के समुदाय मानना कठिन है। यानी हम कहें कि मुस्लिम प्रजाति है या हिंदू प्रजाति है, या फिर हम कह सकते हैं कि ईसाई प्रजाति, ईसाई जो है वो प्रजाति है, तो ये अनुचित रूप से देखा जाएगा। यानी हिंदू, मुस्लिम, ईसाई या यहूदी है उसको हम प्रजाति नहीं कह सकते। इसके अलावा आर्य है या द्रविड़ है उसको भी हम प्रजाति नहीं कहते हैं। तो इस प्रकार से ये प्रजाति नहीं, ये क्या है, एक प्रकार के सांस्कृतिक समुदाय है जिनकी कुछ अलग कुछ रीति रिवाज है, कुछ खाने पीने के कुछ ढंग है, कुछ विशेषता है, उनका रहन सहन का कुछ ढंग है। तो ये अलग विशेषताएं होती हैं, वो किसी जाति को प्रदर्शित करती है, उसे हम प्रजाति नहीं कह सकते। तो इस प्रकार से जो रेस होती है यानी प्रजाति होती है वो एक प्रकार की ब्रीड है, वो एक नस्ल है, वो किसी प्रकार के कोई कल्चर, संस्कृति या सभ्यता नहीं। इसी प्रकार से तीसरी परिभाषा वूज फिजिकल ट्रेट्स, यानी जिसके जो भौतिक तत्व है यानी जो शारीरिक जो तत्व है वो are different from the those of other combination, यानी ये ब्लांस की परिभाषा है, वो कहते हैं। हिंदी में इस प्रकार से समझिएगा कि मानव शरीर की जो आकृति है एवं जो मानव शरीर के कुछ शारीरिक लक्षण पाए जाते हैं उसके आधार पर जब हम वर्गीकरण करते हैं तो वह प्रजाति कहलाता है। यानी यानी हम कह लें कि घुंघराले बालों वालों को अलग कर दिया जाए, काली त्वचा वालों को अलग कर दिया जाए, चौड़ी नाक वालों को अलग कर दिया जाए, नीली आँखों वालों को अलग कर दिया जाए, छोटे कद वालों को हम कह सकते हैं, छोटे कद वालों को हम थोड़ा सा अलग, छोटा कद वाला तो ज्यादा मायने नहीं रखेगा, लेकिन दूसरे जितने भी जो मैंने बताया है वो ज्यादा मायने रखता है। तो इस प्रकार से शरीर की आकृति क्या है और उसके जो शारीरिक गुण क्या है, उसके आधार पर जब हम वर्गीकरण करते हैं तो वह हमारा प्रजाति कहलाता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अब ये जो शारीरिक गुण जो विशेषताएँ होती है वह विशिष्ट प्रजाति की एक विशिष्ट पहचान के रूप में देखी जा सकती है। तो इस प्रकार के जो शारीरिक गुण हैं वो पीढ़ी से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक हमारे जो जीन्स होते हैं, जिसे हम वाहकाणु कहते हैं, उस वाहकाणु के द्वारा ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले जाता है। यानी जो पिता लंबा है तो उसकी जो संतानें होगी वो भी आपको लंबी देखने को मिलेगी। तो ये हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जीन्स का स्थानांतरण हुआ। तो इसी प्रकार से एक विद्वान हुए जिसका नाम था मेंडल। मेंडल ने भी इस शब्द का प्रयोग करते हुए कहा है कि मानव के शरीर में कुछ जीन्स इतने सूक्ष्म कोश होता है कि इनके द्वारा मानव वर्गों के शारीरिक लक्षण वंश में पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहता है। यानी ये जो कण होता है, जीन्स होते हैं, वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में इस प्रकार से चले रहते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि प्रजाति जो है वह व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जिसमें शारीरिक लक्षणों का संयोग निश्चित रूप से पाया जाता है और जिसे आनुवांशिक लक्षणों के आधार पर हम पहचान सकते हैं कि इन दोनों में समानता पाई जाती है और इसी आधार पर कुछ विशेषताएँ नजर आती हैं। तो विशेषताएँ किस प्रकार से अगर कहें कि प्रजातियों में किस प्रकार की विशेषता पाई जाती है, तो सबसे पहले प्रजाति एक जैविक अवधारणा है। जैविक अवधारणा यानी इसका अर्थ होता है यानी ये जन्म के साथ उसके साथ जन्म लेती है, इसका धर्म, भाषा, राष्ट्र या जाति से कोई संबंध नहीं है। यानी कोई प्रजाति किसी धर्म विशेष से संबंधित होगी या किसी जाति विशेष से संबंधित होगी या किसी राष्ट्र विशेष से संबंधित होगा, ऐसा नहीं है। ये बायोलॉजिकल है, ये जन्म के साथ उसकी जीन्स के अंदर ही इस प्रकार के गुण पाए जाते हैं। दूसरी विशेषता कि प्रत्येक प्रजाति की कुछ शारीरिक विशेषताएँ होती है और उस शारीरिक विशेषताओं के आधार पर वो पहचानी जाती है। हम कहते हैं कि जिनका जबड़ा बाहर निकला रहता हो या जिसके घुंघराले बाल है, किसी के सीधे बाल है, किसी की आँखें गोल है, किसी की आँखें तिरछी है, किसी के त्वचा का रंग काला है तो कहीं पीला है, तो कुछ आपको श्वेत रंग के देखने को मिलते हैं। तो ये जो शारीरिक विशेषताएँ होती है इसके आधार पर हम प्रजातियों के अंदर अंतर अंतर स्थापित स्थापित करते हैं। जैसे कि जो श्वेत रंग की जो प्रजाति है उसके जो रंग गोरा होगा, बाल सीधे होंगे और होंठ पतले होंगे। और जब हम निग्रो प्रजाति के लोगों की बात करेंगे तो उनके रंग जो होगा वो काला होगा, बाल जो होंगे घुंघराले होंगे या होंठ तो आपको मोटे देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ शारीरिक विशेषताएँ होती है, उन विशेषताओं के आधार पर हम प्रजाति की पहचान करते हैं। तीसरी जो विशेषता है वो इस प्रकार से है कि प्रजाति के जो शारीरिक लक्षण हैं वे वंशानुक्रमण यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के में जीन्स के द्वारा हस्तांतरित होते रहते हैं। यानी पर्यावरण का इन शारीरिक गुणों पर कोई प्रभाव नहीं रहता है, कम प्रभाव पड़ता है। ये काम ना होकर इसे कम पड़ेगा, यानी पर्यावरण का इस पर कोई प्रभाव नहीं रहता है। इसलिए एक व्यक्ति जिस प्रजाति में जन्म लेता है जीवन पर्यंत उसी के अंतर्गत रहता है। ऐसा नहीं है कि जैसे कि गोरी रंग की जो प्रजाति जिसे हम काकेशाइड कहते हैं, या निग्रो रंग, निग्रो की जो प्रजाति है जिसका रंग काला होता है, तो निग्रो अपना स्थान बदल ले या अपने पर्यावरण में कुछ बदलाव ला ले, या निग्रो उत्तर, उत्तरी अक्षांश जो है वहां पर यूरोपियन कंट्री में जा बसे, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि उसका जो, जो वो निग्रो है वो निग्रो काकेशियन में बदल जाएंगे या काकेशियन जो है वो मंगोलाइड में बदल जाएंगे। यानी उनका पर्यावरण पर कोई प्रभाव नहीं रहता, वो काले के काले ही रहेंगे और उनकी जो विशेषता है वो इसी प्रकार की देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है कि जिन शारीरिक लक्षणों के आधार पर हम प्रजातियों का निर्धारण करते हैं वे मनुष्य के एक बहुत बड़े भाग में होना चाहिए, न कि गिने चुने जो लोगों। यानी अगर हम कहें कि प्रजातियों का निर्धारण कर ले तो हम किस प्रकार से कर ले कि जैसे कि हमारा क्लासरूम है और क्लासरूम में चार जो लड़कियां हैं वो उनकी शारीरिक जो विशेषता है वो एक जैसी है, तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि इनका एक कोई ग्रुप है और वो एक प्रजाति है। प्रजाति होने के लिए एक बहुत बड़ा जनसंख्या का जो समूह होना चाहिए तो वो काफी मायने रखता है। हम तीन चार लोगों के समूह को प्रजाति नहीं कह सकते। इसी के साथ साथ प्रजाति की जो विशुद्धता है यानी जो प्योरिटी है और उसकी जो कंटिन्यूटी है उसको बनाए रखने वाला जो मेन जो तत्व है वह है प्रजातीय अंतर्विवाह। प्रजातीय अंतर्विवाह का अर्थ हो गया कि वो प्रजाति, वो ऐसी प्रजातियां हैं कि वो अपनी ही प्रजाति के सदस्यों से विवाह करने की नीति अपनाती है और इसी के कारण प्रजातियों का मिश्रण होने की संभावना बहुत कम होती है। कहने का अर्थ होता है कि प्रजातियां जो होती है, जैसे कि अगर एक काकेशियन है और एक काकेशियन का अर्थ होता है कि गोरे रंग की जो प्रजातियां हैं और एक मंगोलाइड है जो पीले रंग की जो प्रजाति है, दोनों के अंदर अगर वैवाहिक संबंध स्थापित हो जाते हैं तो दो प्रजातियों का मिश्रण हो सकता है, लेकिन इन चीजों को ये अवॉइड करते हैं, इसलिए इनकी जो प्रजातियां हैं वो इस प्रकार से बनी, यानी जो प्योरिटी है इनकी बनी रहती है और इस प्योरिटी में किसी प्रकार का बदलाव नहीं रहता है। अब बात करते हैं कि ये जो प्रजातियां हैं वो किस प्रकार से एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति बिल्कुल अलग नजर आती है। तो पृथ्वी का जो मानव का जो उद्भव हुआ और विकास हुआ वह एक प्रकृति की एक प्राकृतिक घटना के रूप में देखा जा सकता है। कई विद्वान कहते हैं कि मानव जो है बंदर की संतान है और जब कंटिन्यू जब डेवलपमेंट हुआ तो चार पैरों पर चलने वाला जो वन मानुष था वो धीरे धीरे दो पैरों पर चलने लगा और उसने पूर्ण मानव का रूप धारण कर लिया। और जब पूर्ण मानव बना और उसमें मेधावी मानव जिसे होमो सेपियंस कहा जाता है वह उद्भवित हुआ।
तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि विभिन्न क्षेत्रों में फैलने वाले विभिन्न प्रकार के वातावरण के प्रभाव के कारण उसके अंदर विभिन्न प्रकार के जेनेटिक चेंज उत्पन्न हो गए और एक प्रजाति दूसरी प्रजाति से अलग देखने को मिलती है। लेकिन बात करते हैं कि ये जो प्रजातियों में जो ये अंतर पाया जाता है कि क्यों प्रजाति एक काले रंग की है तो एक गोरे रंग की है, ये प्रजाति भिन्नता कैसे उत्पन्न हुई, जितने भी जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट है इन्होंने इस आनुवंशिक भिन्नता के हेतु कौन-कौन से तथ्यों पर जोर दिया, तो वो जो फैक्टर्स है उन फैक्टर्स की हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उत्परिवर्तन। उत्परिवर्तन का अर्थ होता है म्यूटेशन। अब एक प्रजाति दूसरी प्रजाति से अलग है तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो तत्व होता है वो होता है जीन्स, और जीन जो होते हैं वो कभी बदलते नहीं है। लंबे समय में वहां की जलवायु और वहां की जो भौगोलिक भिन्नता के आधार पर कुछ हो सकता है कि उसमें थोड़ा हल्का फुल्का चेंज आ जाए। तो इस प्रकार से जीन्स की संरचना में इसी प्रकार के दीर्घकाल के जो परिवर्तन होते हैं उसको उत्परिवर्तन कहते हैं, और इसका प्रभाव उसके शारीरिक लक्षणों और विकास पर देखने को मिलता है। जैसे कि हॉलैंड के एक प्रसिद्ध विज्ञानी है जिसे हुगो डी व्रीज कहा जाता है, ने जीवों में पाई पाए जाने वाले विभिन्नता के लिए जो कारण जो प्रस्तुत किया वो था उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन को बताया। अब आ, हम कई बार देखे हैं तो जीवों में अचानक कुछ चेंजेस देखने को मिल जाता है। अब ये जो चेंजेस है वह उसके पैतृक गुण बनकर आगे से आगे पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं। तो मानव के जो जीवन है उसमें भी जैसे कि अगर बात करें तो उत्परिवर्तन होता जा रहा है। शिकार व जीविकोपार्जन हेतु मनुष्य पहले अपने मूल स्थान से यानी जो जहां पर वो जन्म लेता है वहां से शिकार के लिए वो हजारों मील दूर चला जाता। अब जहां वो जाता है तो वहां पर भौगोलिक वातावरण चेंज होता है और वहां पर उत्परि उत्परिवर्तन या म्यूटेशन की प्रक्रिया वहां पर होने लगती है। और इस प्रकार की स्थिति सामने आती है कि जो जीवों का निर्माण है वो जीन्स में कुछ परिवर्तन आ जाता है। यानी जब क्लाइमेट चेंज हुआ, जो शिकार के तलाश में वो किसी दूसरे क्षेत्र में गया तो वहां पर जो क्लाइमेट चेंज हुआ तो उस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग उसके शरीर ने कुछ अपने अंदर बदलाव लाए, अपने आप को उस वातावरण के अनुकूल बनाया। तो ये जो चेंजेस थे वो चेंजेज बच्चों के शारीरिक गुणों के अंतर्गत आ गए। जैसे कि एक श्वेत वर्ण यानी गोरे रंग के जो माता पिता है उसके काली संतान होती है, तो यदि ये कालापन आने वाली पीढ़ियों में भी लगातार रहा तो कई वर्षों बाद एक नई प्रजाति बन जाएगी। तो इस प्रकार उत्परिवर्तन की प्रक्रिया है वो प्रजातीय भिन्नता को जन्म देती है। तो उत्परिवर्तन होगा, म्यूटेशन होगा, तो वहां पर आपको एक प्रजाति दूसरी प्रजाति से अलग देखने को मिलेगी। फिर बात करते हैं नेचुरल सिलेक्शन। अब पृथ्वी तल पर देखें तो वातावरण में अलग अलग प्रकार की भिन्नताएं देखने को मिलती हैं। कहीं पर आपको उष्णकटिबंधीय जलवायु है तो कहीं पर आपके ध्रुवीय जलवायु है। तो एक विशेष प्रकार के वातावरण में विशेष प्रकार के जो जीन होते हैं, यानी जो आ, हमारे अंदर जो जीन तत्व पाए जाते हैं वो काफी ज्यादा एक्टिव रहते हैं। तो ऐसे जीन जो उस क्लाइमेट से अपने आप को एडप्शन नहीं कर पाते, यानी उसके साथ समायोजन या अनुकूलन नहीं कर पाते हैं, वो निष्क्रिय हो जाते हैं। जैसे काले रंग की जो त्वचा वाले जो है जीन है, वह उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में काफी ज्यादा सक्रिय रहता है, इसलिए वहां के लोगों का जो त्वचा का रंग होता है वो काफी काला देखने को मिलता है। गोरे रंग के लोगों के लिए इस प्रकार के जीन्स हानिकारक सिद्ध हो सकते हैं, क्योंकि वो यूरोपियन कंट्री के अंदर रहते हैं, वहां पर ये एक्टिव नहीं रहते हैं, वहां पर ठंड रहती है। तो इस प्रकार से अलग-अलग प्रकार की जो जलवायु होती है तो वहां पर अलग-अलग प्रकार के जीन्स जो होते हैं वो मुख्य रूप से अपना रोल निभाते हैं। तो शारीरिक गुणों में उसके अनुसार आपको अंतर देखने को मिलता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर देखें कि जो गर्म वातावरण है वहां पर काले रंग और जो ठंड शीत कटिबंध है तो वहां पर प्राकृतिक चयन द्वारा गोरे रंग के जो लोगों की अधिकता देखने को मिलती है। इस प्रकार प्रकृति अपने वातावरण में के अनुकूल जिनसों में समय समय के साथ उसमें चेंजेस लाती है और उसके अंदर परिवर्तन लाती है। तो इस प्रकार से जो वातावरण में समायोजन नहीं कर पाएंगे वो जीन्स खत्म हो जाएंगे और जो जीन यूज किए जाएंगे वो आगे से आगे चलते रहेंगे। तो इस प्रकार से प्राकृतिक चयन के कारण भी इस प्रकार के गुण जो होते हैं वह प्रभावी रहते हैं और एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति में इस प्रकार के जो तत्व है वो देखने को मिलते हैं। फिर है जेनेटिक ड्रिफ्ट या वाहकाणु प्रभाव। अब जेनेटिक गुण का यानी मनुष्य जैसे गतिशील होता है उसके फलस्वरूप दूसरी जो प्रजाति है उसके साथ उसके यौन संबंध स्थापित होते हैं और जब इस प्रकार के विवाह क्रम हो जाने के कारण उसके तीसरे, चौथे और पांचवी प्रजातियों के जब संसद यानी उसके साथ जब संबंध होगा, स्थापित होंगे, तो जो जीन है वो चेंज होते रहेंगे। तो जैसे जैसे मनुष्य ने स्थान बदला है उसके परिणाम स्वरूप वो कई प्रजातियों के संपर्क में आया है। तो अन्य प्रजातियों के संपर्क में आने पर जब दो प्रजातियों के अलग-अलग प्रजातियों के गुण एक दूसरे से मिलते हैं तो वहां पर जो संतानें जन्म लेती है तो वर्ण संकर यानी हाइब्रिड जो संतानें जन्म लेती हैं, यानी काले और गोरे से एक नई प्रजाति या नए रंग की वहां पर बच्चे ने जन्म लिया। तो जिनकी जो शारीरिक विशेषताएं होती है वह उनके पूर्वजों से भिन्न होती है, न तो काले से संबंधित है न गोरे से संबंधित है, बल्कि मिक्स हो गई। तो इस प्रकार से ऐसी जो संतानें होती है वो किसी अन्य प्रजाति समूह से उसका संबंध स्थापित हो जाता है, तब एक बिल्कुल नई शारीरिक गुणों वाली जो समूह है या प्रजाति का जन्म हो जाता है। तो इस प्रकार से जो जीन है वो भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है प्रजातियों के निर्धारण। फिर है यौन चयन। सेक्सुअल सिलेक्शन का अर्थ होता है कि लगभग सभी समुदाय में समर्थ पुरुषों की महत्ता होती है और अक्षम जो पुरुषों में पाए जाने वाले जो जीन्स होते हैं वो विलुप्त हो जाते हैं। तो इस प्रकार से जो शक्तिशाली है और जो समर्थ पुरुष है वह कह सकते हैं कि एक जैसे कह सकते हैं उनके जो ग्रुप बनेंगे वो इस प्रकार से मिलेंगे। तो प्राय मिश्रित, यानी एक काला है और गोरा है, तो मिश्रित वर्ण वाले जो समुदाय होते हैं वहां पर गोरी चमड़े वाले पुरुष तथा जो गोरे रंग की जो स्त्रियां होती है वो उसको प्राथमिकता मिलती है। यानी हम कह सकते हैं कि ये विचार हमेशा रहता है कि अगर पुरुष अगर गोरे रंग का है तो उसके लिए महिला भी होगी, वो गोरे रंग की देखने को मिलती रहेगी। तो इस प्रकार से जो शारीरिक गुण है उसमें आपको इस प्रकार के सिलेक्शन जो है उसके आधार पर भी आपको प्रजातियां अलग-अलग प्रकार की देखने को मिल सकती है। तो जब गोरे रंग से संबंधित जीन को बहुत ज्यादा बहुलता दी जाएगी या बहुत ज्यादा बहुलता हो जाएगी तो जीन्स का अनुपात बदल जाएगा। तो एक तरफ गोरे रंग के जीन ज्यादा हो गए और काले रंग के कम हो गए, तो जो भी जो पीढ़ी नई जन्म लेगी तो उसके जो बाह्य जो शारीरिक लक्षण है उसके अंदर आपको परिवर्तन देखने को मिलेगी। और इस प्रकार से जो अन्य वो प्रजाति है वो दूसरी प्रजाति से बिल्कुल अलग देखने को मिलती है। फिर है प्रजातीय मिश्रण। अब किसी मानव समुदाय में विभिन्न प्रजाति के लोग रहते हैं और विभिन्न प्रकार के जीन्स एक साथ देखने को मिलते हैं। और ये जो जीन्स होते हैं वो एक ही शरीर में एक साथ रहने पर भी मिश्रित नहीं होते, बल्कि अलग-अलग रहते हैं, लेकिन इनका जो अनुपात होता है वो बदल जाता है। और इसके कारण क्या होता है कि कई पीढ़ियों के बाद जब हाइब्रिड जो संतान जन्म लेती है तो उसके जो बाहरी जो शारीरिक लक्षण होते हैं उसमें परिवर्तन हो जाता है। जैसे कि अमेरिका में निग्रो और श्वेत प्रजातियों का मिश्रण, यानी वहां के काले और गोरे रंग के जो प्रजाति है उसमें जो मिश्रण हुआ है, तो वहां पर इसका एक उदाहरण देखा जा सकता है। इसी प्रकार से प्रोफेसर जो हेडन है वह भी इस प्रकार के मिश्रण में विश्वास करते हैं, विश्वास करते हैं और उसके प्रभाव को वो स्वीकार करते हैं। तो इस प्रकार से मनुष्य के जो बाह्य जो लक्षण है या अनुवांशिकता है तो वो वहां पर आपको बदलती हुई देखने को मिलती है। ये कुछ कारण होते हैं, इसके कारण वहां पर आपको एक प्रजाति दूसरी प्रजाति से अलग देखने को मिलती है। तो सबसे पहले उत्परिवर्तन, वापस रिपीट करता हूँ, उत्परिवर्तन का अर्थ होता है कि आप जिस जगह पर जाओगे उस हिसाब से आपके जीन चेंज हो सकते हैं, ठीक है। प्राकृतिक चयन का अर्थ होता है कि आप किस क्षेत्र में रह रहे हो, तो जो क्षेत्र का आप प्राकृतिक रूप से चयन करोगे तो वहां पर आपके यानी शीत कटिबंध होंगे, वहां पर गोरे रंग की अधिकता होगी, और उष्ण कटिबंध होंगे, वहां पर आपको काले रंग, काले रंग के लोग ज्यादा मिलेंगे। इसी प्रकार के जो जेनेटिक फ्लो हुआ है वो किस प्रकार से हुआ है, आपने किस प्रकार के जो यौन चयन किया है, सेक्सुअल सिलेक्शन आपका किस प्रकार का रहा है। तो अगर कह सकते हैं कि दो अलग-अलग रंगों के हैं या सेम रंग के हैं तो उससे भी आपके चेंज देखने को मिलते हैं। इसके अलावा एक प्रजाति के साथ दूसरी प्रजातियों का अगर मिश्रण हुआ है तो भी वहां पर आपको प्रजाति मिश्रण देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से ये कारण होता है कि वहां पर एक प्रजाति दूसरी प्रजाति से आपको अलग देखने को मिलती है।
नेक्स्ट बढ़ते हैं कि अब प्रजातियों निर्धारण के कौन कौन से आधार है। तो प्रजाति निर्धारण के आधारों की बात करते हैं कि किस प्रकार से हम प्रजातियों का निर्धारण कर सकते हैं। तो प्रजातियों निर्धारण की बात करें तो प्रजातियों का जो निर्धारण होता है वो दो प्रकार से किया जा सकता है। एक तो बाह्य शारीरिक लक्षण जिसे फिनोटाइप्स कहा जाता है, बाह्य शारीरिक लक्षण जिसे फिनोटाइप्स कहा जाता है। फिनोटाइप्स का अर्थ होता है बाह्य शारीरिक लक्षण, जैसे कि हम जो बाह्य शारीरिक लक्षण है जिसके अंतर्गत त्वचा का रंग है, बाल कैसे हैं, उनका कद कैसा है, मुख की आकृति किस प्रकार की है, इसके अलावा उसका नासिका सूचकांक यानी नोज़ इंडेक्स क्या है, कापालिक सूचकांक जिसे सेफालिक इंडेक्स कहा जाता है, जबलों के उभार किस प्रकार से उसको प्रोग्नेथिज्म कहा जाता है, कपालिक क्षमता यानी कार्टियल कैपेसिटी। तो ये कुछ आधार है, इसके आधार पर हम उसका वर्गीकरण करते हैं। कहने का अर्थ ये है कि अगर हम आ, आ, बात करें कि इसका हमें वर्गीकरण करना है तो हम शरीर के कद के आधार पर, जैसे कि हम उदाहरण के तौर पर करें कि शरीर का कद कैसा है, तो शरीर के आधार पर नाटा कद हो सकता है, मझला हो सकता है, लंबा हो सकता है, यानी लंबाई के आधार पर हम इस प्रकार का वर्गीकरण कर सकते हैं। तो एक व्यक्ति है जिसने टोपिनार्ड है, तो टोपिनार्ड ने इस प्रकार के एक वर्गीकरण प्रस्तुत किया और उसके आधार पर प्रजातियों को साइज के आधार पर हमने डिवाइड किया। तो साइज के आधार पर हम डिवाइड करना है, ये जो है वो बाह्य शारीरिक कद का लक्षण है। इसके आधार बालों की बनावट, तो बालों की बनावट किस प्रकार की है, लंबे बाल है, घुमावदार है, घुंघराले हैं या ऐंठनदार है, तो उसके आधार पर हम प्रजातियों का वर्गीकरण कर सकते हैं कि बाल किस प्रकार के, ये भी बाह्य लक्षण है। तो विल्स और हाइजन ने इस प्रकार का वर्गीकरण किया। इसी के आधार पर ऊनी केस वाले भी हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर प्रजातियों के रूप में देखा जा सकता है कि जो सीधे बाल है वो मंगोलाइड और काकेसाइड में देखने को मिलते हैं, और वहीं आपको घुंघराले बाल जो है वो आपको जो पश्चिमी एशिया, यूरोप और भारत में देखने को मिल सकते हैं। तो निग्रो के अंतर्गत आपको एंठन बाल देखने को मिल सकते हैं। तो अलग अलग प्रकार के बालों के आधार पर इस प्रकार का वर्गीकरण किया जा सकता है। इसके अलावा आंखों का रंग जो भी बाहर से देखने को मिलता है, तो आई का कलर किस प्रकार का है, तो आंखों की जो पुतली है उसका रंग अगर हरा, नीला या भूरा होता है तो उसके आधार पर हम इस प्रकार का वर्गीकरण कर सकते हैं। कुछ की आंखें बादाम की तरह तिरछी होती हैं तो किस की, किसी की आधी आधी खुली रहती है, और भारतवासियों के जितना आंखों का रंग काला पाया जाता है तो उसके आधार पर भी हम प्रजातियों का वर्गीकरण कर सकते हैं। इसके आधार अलावा हम त्वचा के रंग की बात करें तो त्वचा के रंग के आधार पर हम तीन तत्व जैसे कि मेलेनिया है, कैरोटीन है तथा हीमोग्लोबिन है, उसके आधार पर जो चमड़ी का रंग है वो अलग अलग प्रकार का देखने को मिलता है। तो अगर मेलेनिया अधिक है तो काला रंग होगा, कैरोटीन अधिक है या हीमोग्लोबिन अधिक है तो श्वेत या काला गोरा देखने को मिलेगा। तो इसके आधार त्वचा जगह लगातार अगर धूप में है तो भी इसको काला पीला या काला रंग देखने को मिलता है। तो इस प्रकार का भी वर्गीकरण किया जा सकता है। इसके आधार पर shape of the face, face किस प्रकार का है, तो फेस के आधार पर भी हम इस प्रकार का वर्गीकरण कर सकते हैं। तो इसके अलावा होठ किस प्रकार के हैं उस आधार पर भी हम इस प्रकार का वर्गीकरण कर सकते हैं कि होठ के जो है, होठ के जो आकार है अफ्रीकन के अलग होंगे, जैसे यूरोपियन के अलग है, यूरोपियन के देखिएगा पतले हैं, अफ्रीकन के बाहर की तरफ निकले हुए हैं, और इसी प्रकार से यूरोपियन के आप देख सकते हैं साइड में से यहाँ पर आपके ज्यादा बाहर नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर काफी ज्यादा बाहर निकले हुए देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार का भी वर्गीकरण किया जा सकता है। इसके अलावा आ, सिर की बनावट, सिर की बनावट जैसे कार्नियल शेप और सेफेलिक इंडेक्स के नाम से जाना जाता है, तो उसके आधार पर कपाल सूचकांक के आधार पर हम इस प्रकार का वर्गीकरण कर सकते हैं। फिर आपका कार्नियल इंडेक्स, कपाल धारिता, कपाल के अंदर खोपड़ी के अंदर कितना माल आता है उसके आधार पर प्रजातियों का हम वर्गीकरण प्रस्तुत करते हैं। नाक की आकृति किसी की लंबी है, किसी की चपटी है, तो उसके आधार पर हम नेजल इंडेक्स या जिसे नासिका सूचकांक कहा जाता है के आधार पर हम प्रजातियों का वर्गीकरण करते हैं। इसके अलावा वर्गीकरण है तो हम इस प्रकार से कुछ और जो लक्षण है उसके आधार पर भी हम इस प्रकार से वर्गीकरण कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अगर प्रजातियों का अगर वर्गीकरण करना है तो बाह्य शारीरिक गुण हो चाहे आंतरिक गुण हो, तो उसके आधार पर हम इस प्रकार के प्रजातियों का वर्गीकरण कर सकते हैं। तो ये था आपके प्रजातियों से वर्गीकरण और प्रजातियां किसे कहते हैं, प्रजातियों का वर्गीकरण के क्या-क्या आधार हैं। नेक्स्ट जो क्लास रहेगी उसके अंदर एक नए और टॉपिक के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।